सबसे पहले याद रखेंगे कुछ स्टेटमेंट्स, कुछ कथन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर कहे गए कुछ कथन, जैसे सबसे पहले इतिहासकार एल ई आर, इतिहासकार एल ई आर रीज ने कहा इसे धर्मांधों का, धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध। इतिहासकार एल ई आर रीज ने कहा कि यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था। हम सब जानते हैं धर्मांध एल ई आर रीज ने किसको कहा है? भारतीयों को कहा है। और अगर हम बात करें ईसाइयों के बारे में तो हम सब जानते हैं ब्रिटिशर्स को ही क्या कहा गया है? ईसाई कहा गया है। इतिहासकार टी आर होम्स ने, इतिहासकार टी आर होम्स ने इसे कहा है सभ्यता और बर्बरता के बीच, सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध। कहने का मतलब battle between civilised people and uncivilised people. धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध, definitely a battle between religiously blind people and Christians. वो एल ई आर रीज कह रहे हैं इस विद्रोह को। और अगर हम बात करें टी आर होम्स के बारे में तो टी आर होम्स कह रहे हैं that was a battle between civilised people and uncivilised people, कि ये सभ्यता और बर्बरता के बीच एक युद्ध था। इसके अलावा ब्रिटिश राजनेता, अगर हम बात करें बेंजामिन, बेंजामिन डिजराइली की, तो ब्रिटिश राजनेता बेंजामिन डिजराइली ने इसे कहा है that was a national movement, ये एक राष्ट्रीय आंदोलन था। That was a national movement या फिर ये एक राष्ट्रीय आंदोलन था। और ध्यान रखेंगे जेम्स आउट्रम और टेलर ने, जेम्स आउट्रम और टेलर ने इसे कहा है हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र। जेम्स आउट्रम और टेलर ने इस विद्रोह को कहा हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र और the conspiracy of Hindus and Muslims. अरे लोग कह रहे हैं कि इंग्लिश में लिखिए, भाई इंग्लिश में बोल तो रहे हैं, तो जो इंग्लिश में बोल रहे हैं ठीक है उसको लिखिए। और अगर आपको इंग्लिश बोलने से भी नहीं समझ में आ रही है तो आप सिविल की तैयारी क्यों कर रहे हैं भाई, समझ रहे हैं? यहाँ पर एक एक चीज़, ये तीसरी चौथी क्लास की क्लास थोड़ी है स्कूल की तरह कि हर चीज़ आपको बोर्ड पर लिखकर समझाई जाएगी, है ना। यहाँ पर तो वही वो आपको वर्बली समझाया जाएगा, उसको आप है ना अपनी शब्दों में लिखें। मैंने कहा कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ है उसको अलग-अलग इतिहासकारों ने, अलग-अलग हिस्टोरियंस ने, अलग-अलग राइटर्स ने क्या कहा है। मैंने कहा सबसे पहले इतिहासकार एल ई आर रीज, इन्होंने कहा that was a battle between religiously blind people and Christians, धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था ये। इसके बाद टी आर होम्स ने ऐसा कहा that was a battle between civilised people and uncivilised people, ये सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध था।
यहाँ पर कुछ लोग कह रहे हैं हिंदी नहीं आती, ओके तो आप अमेरिका शिफ्ट हो जाएं जल्दी से या ब्रिटेन। इसके बाद the British politician Benjamin Disraeli said that was a national movement, वो एक राष्ट्रीय आंदोलन था। और उसके बाद James Outram and Taylor said that was a conspiracy of Hindus and Muslims, वो हिंदू और मुसलमानों का षड्यंत्र था जो उन्होंने तैयार किया था किसके लिए, अंग्रेजों के लिए या ब्रिटिशर्स के लिए। मैंने आपको बताया था कि हम सबसे पहले तीन टॉपिक कवर करेंगे और तीन टॉपिक कराने के बाद एक पूरी की पूरी क्लास में उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। तो that is the third topic. तो let me finish the third topic, और जैसे ही थर्ड टॉपिक खत्म होगा तो फिर उसके बाद है ना हम लोग क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। ये तो सिंपल सी बात है। जी हाँ बिल्कुल, देखिए ये अजीब विडंबना है कि हम अपने आप को हिंदुस्तानी कहते हैं, हम अपने आप को हिंदवासी कहते हैं, लेकिन हमें हिंदी नहीं आती, और हम गर्व से सीना चौड़ा करके कहते हैं कि हमें हिंदी नहीं आती। एक्चुअली हमें हिंदी तो आती नहीं है, हमें अंग्रेजी भी नहीं आती। प्रॉब्लम यही है, है ना। हिंदुस्तान की मैक्सिमम जनता की ना तो अंग्रेजी अच्छी और ना ही हिंदी अच्छी, ये भी प्रॉब्लम है ना। ये वो महत्वपूर्ण कथन थे जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए कहे गए थे, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक महत्वपूर्ण, एक अति महत्वपूर्ण घटना थी। इसीलिए कई सारी ऐसी फेमस बुक्स हैं, कई सारी ऐसी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो लिखी गई हैं किस पर, द रिवोल्ट ऑफ 1857 पर या अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर। तो अगर उनमें से हम कुछ फेमस बुक्स की बात करें दोस्तों, सबसे पहली बुक का नाम है 1857, अठारह सौ सत्तावन, जिसे लिखा किसने, एस एन सेन ने। और एस एन सेन ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या भारत सरकार के ही आग्रह पर, भारत सरकार के ही कहने पर इसको लिखा। ऑब्वियसली भाई टी आर होम्स ने जो सिविलाइज्ड पीपल यूज किया है वो ऑब्वियसली अंग्रेजों के लिए कहा है, और जो बर्बर लोग कहा है वो हम लोगों को कहा है ऑब्वियसली। इसके बाद दूसरी book the Indian war of independence, the Indian war of independence, जिसको लिखा वीर सावरकर ने या written by V D Savarkar. Third book was the Sepoy Mutiny, the Sepoy Mutiny and the rebellion of 1857, the Sepoy Mutiny and the rebellion of 1857, which was written by R C Majumdar. और अगली पुस्तक ध्यान रखेंगे, फेमस बुक है, हम सब जानते हैं, poverty and un British rule in India, poverty and un British rule in India, which was written by Dadabhai Naoroji.
जी मैंने आपको बताया कि ये जो पुस्तकें हैं ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर लिखी गई हैं, उस घटना पर लिखी गई हैं और अठारह सौ सत्तावन में लिखी गई हैं। भाई ऐसा मैंने कुछ नहीं कहा किसी से, मैंने किसी से ये नहीं कहा कि अठारह सौ सत्तावन में बुक लिखी गई है, अठारह सौ सत्तावन में नहीं, अठारह सौ सत्तावन के बारे में ये बुक लिखी गई है। और अगर हम बात करें अठारह सौ सत्तावन S N C government of India, जैसा कि आपने कहा कि क्या उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी, भाई ये 1956 में लॉन्च हुई है।